नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। अक्सर ये देखा जाता है कि बच्चे 12वीं कक्षा के बाद अपने आगे के करियर को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। कुछ बच्चे सरकारी नौकरी में जाते हैं तो कुछ बच्चे देश की सेवा करना चाहते हैं। तो इसी क्रम में आज हमारे साथ Krishna coaching centre के वहाँ के निदेशक जुड़े हैं, जिनसे आज हम बात करेंगे कि जो बच्चे देश की सेवा के लिए जाना चाहते हैं, जो NDA में जाना चाहते हैं, जो Navy फोर्स में जाना चाहते हैं, जो Air force में जाना चाहते हैं, उन बच्चों को अपनी तैयारी कैसे करनी चाहिए। तो सर, सबसे पहले अपने बारे में बताइए हमें कि क्या है ये कोचिंग, क्या है, और अपने बारे में स्पेशली बताइए।
मैं Rakesh Ranjan, Krishna coaching centre का संचालक। मैं 2008 से Air force, Navy, NDA की तैयारी करा रहा हूँ। आदर्श भवन, भिखना पहाड़ी, patna 4। हमारे यहाँ बच्चे गांव से आते हैं Air force, Navy, NDA की तैयारी करने के लिए। ये बच्चे +2 पास करके आते हैं, तभी जो है हम लोग तैयारी करवाते हैं।
तो सर, जैसा कि आपने बताया कि +2 पास करके बच्चे आते हैं यहाँ पर, तो NDA क्या है, कैसे बच्चे समझे कि हमें NDA में जाना है, Navy फोर्स में जाना है या Air force में जाना है, ये बच्चे कैसे डिस्टिंग्विश करें इन तीनों के बीच में, क्या है NDA, क्या है Navy और क्या है air force?
NDA, Air force, Navy तीनों की तैयारी हम लोग कराते हैं। जो विद्यार्थी NDA की तैयारी करते हैं उन्हें 1800 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है, जिसमें 900 का इंटरव्यू होता है और 900 का जो है पेपर होता है, जिसमें math, physics, English, GK, GS से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 120 क्वेश्चन मैथ का होता है और सेकंड पेपर GS होता है, जो आपका 150 क्वेश्चन का होता है, जिसमें जो है 50 क्वेश्चन सिर्फ इंग्लिश का होता है, 25 फिजिक्स का होता है, 25 केमिस्ट्री का होता है। इन सारे सिलेबस को जो है हम लोग तैयारी करवाते हैं। उसमें 75 क्वेश्चन में बायोलॉजी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी रहता है, जिसको हम लोग तैयारी करवाते हैं। अलग अलग टीचर को फिजिक्स, मैथ, इंग्लिश दे करके पढ़ाते हैं, तैयारी करवाते हैं। और Air force, Navy, इसका सिलेबस भी +2 का ही है। जो विद्यार्थी +2 साइंस पास करके आते हैं वही तैयारी करते हैं Air force, Navy और NDA की। Air force वाले बच्चे एक्स और वाई की तैयारी करते हैं, Air force वाले बच्चे एक्स और वाई की तैयारी करते हैं। जो बच्चे साइंस से रहते हैं वो एक्स और वाई दोनों की तैयारी कर सकते हैं, और जो बच्चे आर्ट्स से रहते हैं वो सिर्फ वाई ग्रुप की तैयारी करेंगे। Navy में SSR है, AA है, MR है और कोस्ट गार्ड है। ये सारी तैयारी कर सकते हैं।
तो सर, जैसा आप XY के बारे में बता रहे हैं Air force में, ये XY क्या है?
एक्स टेक्निकल होता है, उसे साइंस वाले ही बच्चे भर सकते हैं, आर्ट्स वाले बच्चे वाई ग्रुप भरते हैं। ये नॉन टेक्निकल होता है Y group. Y group official work होता है और एक्स ग्रुप टेक्निकल वर्क होता है।
जी सर, तो जैसा कि आप बता रहे हैं इतने सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, ये सब कुछ पढ़ना होता है, तो छात्र कैसे करे परीक्षा की तैयारी? कोचिंग के अलावा कितनी देर आप सलाह देते हैं छात्रों को पढ़ने की?
कोचिंग के अलावा कोचिंग में हम लोग 4 घंटे का क्लास देते हैं। इसके अलावा विद्यार्थी को हम लोग कम से कम 6 से 7 घंटा पढ़ने का राय देते हैं कि अपने रूम पर तैयारी करें, क्योंकि मेडिकल इंजीनियरिंग वाले बच्चे जो हैं 12 घंटा, 14 घंटा, 18 घंटा पढ़ करके तैयारी करते हैं और मेडिकल में इंजीनियरिंग में नहीं हो पाता है। हम लोग अपने बच्चों को 4 घंटा क्लास पढ़ करके और 6 से 7 घंटा तैयारी करने के लिए ही राय देते हैं और उसमें जो है वो बच्चे 100% सफलता प्राप्त कर लेते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो है कम एज में वैकेंसी अपने यहाँ Air force Navy का ही भरा जाता है। 16.5 वर्ष में भरी जाती है Air force Navy की वैकेंसी और NDA का। जैसे ही लड़का NDA की इंटर की परीक्षा देता है उसको जो है फॉर्म भरने का मौका मिलता है पेयरिंग में, और सबसे पहला एग्जामिनेशन जो नौकरी पाने के लिए होता है वो NDA का होता है और वो पहला एग्जामिनेशन NDA का देता है।
ठीक है, तो जितना आपने बताया कि अभी तक तो हमने बात की कौन कौन से सब्जेक्ट्स है और NDA क्या है, Navy क्या है, Air force क्या है। अब मैं ये जानना चाहूँगी कि NDA में रिटन एग्जाम क्लियर करने के बाद और कौन से स्टेप्स होते हैं? NDA हो गया, Air force हो गया, Navy में तीनों रिटन एग्जाम के बाद और कौन से स्टेप्स हैं?
NDA में रिटर्न क्वालिफाई कर जाने के बाद विद्यार्थी को इंटरव्यू SSB देना होता है। NDA 5 दिन का SSB interview लेती है, जिसमें verbal, non verbal, IQ test, personality test, group discussion, figure test, screening test पूछा जाता है। SSB में 5 दिन का होता है। और Air force Navy में रिटर्न की परीक्षा 1 घंटे की होती है, जिसमें Navy में 4 सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, मैथ है, फिजिक्स है, इंग्लिश है, GK GS reasoning है। 25-25 क्वेश्चन का ये 100 क्वेश्चन रहते हैं, 25 फिजिक्स, 25 मैथ्स, 25 इंग्लिश, 25 में GK GS और रीजनिंग। 100 क्वेश्चन के लिए 60 मिनट का टाइम मिलता है AA और SSR के लिए। और यही Air force के एग्ज़ाम में Physics, math, English, GK GS रहता है, जिसमें इंग्लिश के लिए 20 क्वेश्चन रहते हैं, फिजिक्स के लिए 25 क्वेश्चन रहते हैं और मैथ के लिए 25 क्वेश्चन रहते हैं। और नॉन टेक्निकल में GK GS, reasoning, 10th का मैथ 30 क्वेश्चन का रहता है। ये 100 मिनट का 100 क्वेश्चन रहता है, जिसमें 85 मिनट टाइम देना होता है एक्स और वाई के लिए। और कोई विद्यार्थी सिर्फ एक्स देना चाहता है तो उसे 70 क्वेश्चन का एग्जामिनेशन होता है और उसका टाइमिंग 60 मिनट होता है। और कोई विद्यार्थी सिर्फ वाई देना चाहता है तो उसका 50 क्वेश्चन रहता है, 20 इंग्लिश से और 30 क्वेश्चन जो है जीके जीएस से, जो कि 45 मिनट का टाइमिंग रहता है।
तो सर
इसके बाद इंटरव्यू के लिए Navy में कोई इंटरव्यू नहीं होता है। Air force में रिटन क्वालिफाई होने के बाद आपका सेकेंड स्टेज में फिजिकल के समय जब बुलाया जाता है तो उस समय जो है आपका SRT, GD और साइको होता है। GD और साइको, जिसमें ग्रुप डिस्कशन होता है और साइकोलॉजिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 45 क्वेश्चन, 30 मिनट का टाइमिंग दिया जाता है। सिचुएशन पे आधारित क्वेश्चन रहते हैं सेकेंड स्टेज में Air force में। इसके अलावा इस वर्ष 2019 से जो है 20 नंबर का इंग्लिश में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं सेंटर पे सेकेंड स्टेज में। पहले ये चीज़ नहीं थी, इस बार से जोड़ा गया है।
ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये जो चीज़ है कि जैसा आपने बताया कि इंटरव्यू रिटन टेस्ट के बाद बाकी सारे लेवल्स भी है, जिसमें जीडी हो गया, इंटरव्यू हो गया, तो क्या आप सिर्फ रिटन टेस्ट के लिए बच्चों को प्रिपेयर करते हैं या आप हर स्टेप के लिए, इंटरव्यू के लिए भी, जीडी के लिए भी बच्चों को प्रिपेयर करते हैं?
हमारे यहाँ written, physical, medical, psycho, GD सभी चीज़ की तैयारी हम लोग कराते हैं। रिटन की परीक्षा की तैयारी कराने के साथ साथ हम लोग बच्चों को जो है फिजिकल की भी तैयारी कराते हैं। विद्यार्थी को ग्राउंड में बुला करके फिजिकल की तैयारी कराते हैं। फिजिकल में Air force में, Navy में फिजिकल जो होता है, दौड़ है, उठक बैठक है, पुशअप है, सिटअप है, ये सारा चीज़ हम लोग ग्राउंड में बच्चों को बुला करके प्रतिदिन तैयारी करवाते हैं। इसके बाद मेडिकल होता है। मेडिकल परीक्षा होने के बाद मेडिकल होता है, तो मेडिकल के लिए अपने संस्थान में हम डॉक्टर को बुला करके ENT, आँख, नाक, कान, दांत, ये सारा चीज़ चेक करवाते हैं। विद्यार्थी को एडमिशन लेने से पहले भी हम इंक्वायरी में बच्चों को जो है फिजिकल मेडिकल चेक करते हैं, कोई ऐसा विद्यार्थी नहीं हो जो मेडिकल में अनफिट हो और वो एडमिशन ले ले। इसलिए एडमिशन से पहले ही हम लोग बहुत सारी मेडिकल चेक करते हैं कि घुटना नहीं सट रहा हो, फ्लैट फुट नहीं हो, ये सारा चीज़ चेक करके एडमिशन लेते हैं। उसके बाद भी डॉक्टर आते हैं, जो विद्यार्थी मेडिकल में कहीं कहीं छँट जाते हैं, हम पूरा प्रयास करते हैं कि उनका मेडिकली जांच फिर से दोबारा रेफर जो बच्चे रहते हैं उनको जो है डॉक्टर से दिखवा करके कि जो है बच्चा जो है ठीक हो जाए और अपने मेडिकल में पास कर जाए।
तो सर, जैसा आपने बताया कि हर लेवल की तैयारियां आपके कोचिंग इंस्टीट्यूशन में होती है, तो क्या आप बताएंगे कि कितने परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स हर साल आपके कोचिंग से क्वालिफाई करते हैं?
मेरे यहाँ से विद्यार्थी जब से हम 2008 से कोचिंग चला रहे हैं, 1-2 साल कम विद्यार्थी पास हुए थे, परंतु 11-12 के बाद से अब तक 8-9 साल हो गए, 80% बच्चे जो है सफल हो जाते हैं रिटर्न परीक्षा में, परंतु फाइनल 60% से अबव हो जाते हैं। 20% बच्चे कहीं मेडिकल में उनको ज़्यादा दिक्कत होता है, वो विद्यार्थी कहीं कहीं छटते हैं, नहीं तो 80% बच्चे जो है सफल हो जाते हैं हमारे कोचिंग से।
तीनों सेगमेंट्स में, NDA में, Navy में और Air force, तीनों में।
NDA में विद्यार्थी रिटर्न परीक्षा पास हो जाते हैं, SSB में बहुत कम विद्यार्थी पास हो पाते हैं, क्योंकि इनकी वैकेंसी का सीट जो है ऑल ओवर इंडिया में NDA में 250 सीट रहती है, उसमें CBSE वाले बच्चे रहते हैं जो NDA qualify करते हैं। 1% विद्यार्थी NDA में होते हैं, परंतु Air force Navy में 80% विद्यार्थी सफल हो जाते हैं।
तो बिहार में जैसे ही आपका कोचिंग यहाँ पर है, तो कितने परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स NDA में एडमिशन लेने आते हैं? जैसा कि आपने बताया कि सिर्फ 1% बच्चों का एडमिशन होता है, तो कितने परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स बिहार में NDA में इंटरेस्टेड है, या ज़्यादातर आप देखते हैं कि Navy और Air force में ज़्यादा बच्चे एडमिशन लेते हैं?
एडमिशन लेते समय विद्यार्थी NDA, Air force, Navy तीनों के नाम पर लेते हैं, परंतु ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है Air force और Navy में पास कर पाते हैं। जब वो NDA की तैयारी करते हैं तो रिटर्न परीक्षा पास हो जाते हैं, SSB में छट जाते हैं, तो वो आकर के फिर जो है आपका Air force Navy में पास हो जाते हैं।
तो सर, जैसे कि हर जॉब में हमने ऐसा देखा है, स्पेशली जो सरकारी नौकरियां होती है उसमें रिजर्वेशन का बहुत बड़ा हाथ होता है, रोल होता है। तो ये जो NDA हो गया और Air force और Navy हो गया, इसमें भी क्या रिजर्वेशन का वही रोल है?
रिजर्वेशन यहाँ नहीं है, इसलिए हम अपने विद्यार्थी को जो है ये भी सूचना देना चाहते हैं कि इसमें कोई जो है रिजर्वेशन नहीं है। जो विद्यार्थी बैंक, SSC, railway की तैयारी करते हैं उसमें रिजर्वेशन रहता है, पास नहीं कर पाते हैं, तो अपने यहाँ कोई रिजर्वेशन नहीं रहता है। इसलिए विद्यार्थी को जो है NDA, Air force, Navy की तैयारी जब उनका एज हो जाता है, इंटर पास करके आते हैं, तो उन्हें पहले जब तक एज समाप्त नहीं हो जाता है तब तक जो है Air force Navy की तैयारी करनी चाहिए और सिलेक्शन हो जाता है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। नहीं तो आगे चल कर के रिजर्वेशन में जो है बच्चे कहते हैं कि हम जनरल से हैं, सीटें नहीं हैं, तो पहले प्रयास करनी चाहिए।
तो सर, जैसा भी आपने हमें वैकेंसीज में रिजर्वेशन के बारे में बताया, तो अब आप हमें ये बताइए कि लड़कियों का इस फील्ड में कितना स्कोप है?
लड़कियों के लिए जो गर्ल्स कैंडिडेट हैं PCM 70% से एबव नंबर लाती हैं, उनके लिए डायरेक्ट वैकेंसी आती है SSB का, एसएसबी में जो है वो फॉर्म डालेंगी और उसका रिटर्न परीक्षा नहीं होता है, डायरेक्ट इंटरव्यू होता है। उसमें जो है उनके लिए सीट रहती है, उसमें वो मेडिकल में जाती हैं, डॉक्टर बनती हैं। परंतु Air force Navy में जो है अभी गर्ल्स के लिए नहीं है सीट। ऐसा लगता है कि 2021 में जो है इनके लिए सीट आएंगी। ऐसा हम लोगों को सूचना है कि गर्ल्स भी अब जो है Air force Navy में ज्वाइन करेंगे।
ठीक है सर, तो जैसे ये माना जाता है कि ये जो जॉब है, NDA हो गया, Navy या Air force में जॉब जो है वो बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन का जॉब बोलते हैं, क्योंकि 15 साल बाद लोग जो है यूजुअली इससे रिटायरमेंट ले लेते हैं। तो इसके बाद क्या स्कोप है उनके पास जो ये इस फील्ड में आना चाह रहे हैं उनको?
जो लोग 15 साल के बाद जो है रिटायरमेंट ले लेते हैं उनके लिए भी अच्छी है। कोई भी सरकारी वैकेंसी निकलता है उसमें उन्हें छूट मिलता है, इसलिए वहाँ 15 साल के बाद वो लोग रिटायरमेंट ले लेते हैं। नहीं तो मेडिकली फिट रहते हैं तो वो कंटिन्यू कर सकते हैं, 60 इयर्स तक वो जॉब कर सकते हैं, प्रमोशन होते रहता है उनका।
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद। तो 10th के बाद यूजुअली स्टूडेंट्स जो है, आप अपने हिसाब से उनको क्या प्रेफर करना चाहेंगे? 10th 12th के बाद वो किस फील्ड में जाएं, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि वो कौन सा स्कोप चुने, NDA में जाएं या फिर वो बैंक PO करे या फिर कोई और एग्ज़ाम दे, तो आप क्या प्रेफर करना चाहेंगे उन्हें?
विद्यार्थी जो पहले हैं कि अपने देश के सेवा के लिए उनके अंदर जोश जुनून रहता है, तो +2 पास करने के बाद पहले जो है Air force Navy NDA की तैयारी करें, इसमें बहुत अच्छा स्कोप है। और जिन बच्चों का नहीं हो पाता है वो अपना आगे जो भी है आप तैयारी करें। पहले जो है अपॉर्चुनिटी आपको मिले कि आप Air force Navy की तैयारी करें।
तो सर, किस एज के छात्र इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं आपकी कोचिंग में?
जो विद्यार्थी 16.5 वर्ष हैं स्टार्टिंग एज और 19.5 वर्ष एंड कर जाता है एज, इसलिए पहले जो है 17 से 21 साल था, अब 16.5 से 19.5 साल।
तो सर, जैसे ये इंडियन Navy हो गया, NDA हो गया और आर्मी फोर्स में ऐसा देखा जाता है कि शारीरिक जो चीज़ें होती हैं उसको ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो क्या आप उन बच्चों को ज़्यादा प्रेफर करते हैं जो जिम जा करके बॉडी टोनिंग करके अपनी बॉडी बनाकर आते हैं, या जो नेचुरली जो बॉडी डेवलप करते हैं फील्ड में खेल के, वो बच्चे ज़्यादा प्रेफरेबल होते हैं इस फील्ड में?
जो विद्यार्थी अपने ग्राउंड में अपने से फिजिकल करें वही ज़्यादा बेहतर है, वैसी कोई दिक्कत नहीं है। जो विद्यार्थी जिम जाते हैं वैसी आवश्यकता नहीं होती है जिम जाने की। आप ग्राउंड में जाएं, अपना फिजिकल करें, दौड़ करें, उठक बैठक करें, पुशअप करें, सिटअप करें, इतना ही काफ़ी है आपके लिए।
तो ये तो हो गया सर कि किस तरीके से सिलेक्शन हो सकता है, क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि रिटन एग्जामिनेशन जो होता है, NDA हो गया, Navy एग्ज़ाम हो गया और Air force के लिए, उसमें कट ऑफ मार्क्स कितना है?
NDA में 50% मार्क्स पे बच्चे पास हो जाते हैं और Air force Navy में 40% रहता है। 100 नंबर का क्वेश्चन है तो उसमें 40 नंबर पे ही बच्चे पास हो जाते हैं।
सर तो जो ये जो भी एग्ज़ाम्स हो गए, इसमें जो बच्चे क्लियर करते हैं, जो सारे लेवल्स को क्लियर कर जाते हैं, उसके बाद उनकी सैलरी कितनी होगी?
सैलरी में ट्रेनिंग के दौरान 7200 के आसपास मिलते हैं, परंतु उनका सारा पैसा जोड़ के ट्रेनिंग काट करके जब बच्चे आते हैं तो मिलता है। स्टार्टिंग 30,000 रुपये से है, 30 से 35,000 रुपये।
किस किस ग्रुप को? NDA, Air force, Navy, किसको?
तीनों का यही है।
तीनों का यही है। तो ख़त्म करने से पहले आप हमें ये बताइए कि patna में बहुत सारे ऐसे कोचिंग हैं जो NDA, Air force और Navy की तैयारी करवाते हैं, तो हम Krishna coaching centre को ही क्यों प्रेफर करें, बच्चे वहीं क्यों जाएं?
हमारे यहाँ सुविधा बहुत अच्छा दिए हम लोग, 2008 से हम अपनी सुविधा दे रहे हैं। ग्राउंड में बच्चों को स्वयं हम फिजिकल ले जाते हैं, मेडिकल की तैयारी करवाते हैं। रिटर्न के साथ साथ जो SSB होता है, इंटरव्यू जो SSB होता है, उसमें बच्चों को जो है हम प्रयास करते हैं कि 2 लाइन लिखना, बोलना, पढ़ना इंग्लिश में आ जाए, कि विद्यार्थी जब इंटरव्यू SSB में जाए तो उसकी जो है उच्चारण कितनी होनी चाहिए, उससे कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो वो क्या आंसर दे, ये सारा चीज़। और कोचिंग में जो है हम विशेषकर बहुत अच्छी फैकल्टी को रखे हुए हैं, जो फिजिक्स और मैथ और इंग्लिश, ये सारे फैकल्टी हमारे बहुत केयर करते हैं बच्चों पे। हमारे फैकल्टी बहुत अच्छे हैं, बच्चों पे बहुत अच्छे ध्यान देते हैं और डाउट के लिए अलग से फैकल्टी हैं। ये सारी सुविधा हम लोग देते हैं, इसलिए हम चाहेंगे कि बच्चे हमारे यहाँ हमारे कोचिंग में आए।
तो सर जाते जाते आप हमारे व्यूअर्स को क्या बोलना चाहेंगे?
हम जाते जाते अपने Bihari news टीम को धन्यवाद करना चाहते हैं, जो मुझे इस प्लेटफॉर्म पे बच्चों को Air force, Navy, NDA के बारे में सूचना देने का मौका दिया। इसके लिए हम Bihari news टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं।
Thank you sir. तो सर हम आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो और जो भी बच्चे NDA, Air force या Navy की तैयारी करना चाहते हो, हम होप करते हैं कि आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव हो। हम ऐसी ही वीडियोस आपके लिए और लेते आएंगे। तब तक हमारे आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।